बहु और बेटी का अंतर। मैंने सुना तो आंखों और कानों पर विश्वास नहीं हुआ। आश्चर्य भी हुआ कोई औरत इतनी बेबाकी, ईमानदारी और साहस के साथ एक अलग ही विचारधारा को बता रही थी। उनकी बात सुनकर एक पूरी तरह राजनीति विचार मन में घिर आया। जैसे पहले दलितों पर हुए अत्याचार का बदला अब सवर्णों से लिया जा रहा है और इस विषय पर कुछ बोलना आग में हाथ जलाने जैसा है। ठीक वही स्थिति नारी विमर्श की हो गई है।
सिर्फ औरतों के पक्ष में बोलिए, सारे पुरुषों को दोषी ठहराओ, सिर्फ बेटी को अच्छा बताओ, बेटों को बखिया उखेड़ो। अवसर था एक समाज सेवी संस्था परिवार द्वारा आयोजित परिचर्चा में भाग लेने का। जैसी कि उम्मीद थी, परिचर्चा में खूब रिश्तों को, खासकर बेटों को लानत मलामत भेजी जाएगी, सो वही हुआ। कई किस्से तो सचमुच दुखी कर देने वाले थे, जिसमें बेटे बहुओं ने रिश्तों को तार तार कर दिया था, तो कहीं बेटी दामाद ने भी जमीन जायदाद के लिए भाई भौजाई और माता पिता का।
जीना हराम कर दिया था। जायज हक लेने के बाद भी कहीं भाई भौजाई दोषी थे तो कहीं ननद ननदोई, कहीं सास ससुर तो कहीं देवर देवरानी या जेठ जेठानी। मैं सभी के विचार सुन रही थी। परिचर्चा अपने चरम पर थी और हर उम्र के केवल महिला पुरुष इस बात पर सहमत नजर आए।
कि बेटे तो सारे नालायक और सारी बेटियां सयानी। गोया कि चर्चा का रुख तो कुछ इस कदर एकतरफा हो गया कि अगर उनका बस चलता तो वे इस दुनिया से बेटे नाम का जीव ही लुप्त कर देते। लेकिन तभी एक बहुत जोर की आवाज़ सभी को सुनाई दी, बंद कीजिए अपने किए अपराधों के लिए दूसरों को जिम्मेदार ठहराना। सबने यकायक चौंक कर देखा तो एक साठ पैंसठ साल की महिला संभ्रांत महिला मंच पर आ चुकी थी और अपनी रौबदार आवाज़ में सबको डपट चुकी थी। मेरी तरफ मुखातिब हो कहने लगी, मैं कुछ कहना चाहती हूँ। मैंने कहा, अवश्य। तो वे कहने लगी, बहनों, शायद आप सभी मेरी बात से सहमत न हों, लेकिन आप सब के विचार सुन मैं बड़ी दुखी हुई। एक तरफा सोच, सारा दोष एक ही के मत्थे। आप सब से केवल एक प्रश्न पूछना चाहती हूँ कि कोई उदा, एक उदाहरण बता दीजिए कि किसी कुंवारे लड़के ने अपने माता पिता को छोड़ा हो या उन्हें वृद्धा आश्रम का दरवाज़ा दिखाया हो। फिर क्या कारण है कि शादी के बाद ही ऐसी स्थिति आ जाती है कि उसे ऐसे निर्णय लेने पड़ते हैं। कई बुजुर्ग महिलाओं ने अपना तमतमाया जवाब तैयार रखा था, लेकिन उस संभ्रांत महिला ने कहा, नहीं नहीं बहन जी, मैं कोई एक तरफा सोच लेकर नहीं जीती। मैं केवल सास को या केवल बहू को ही दोषी नहीं मानती। मैं तो समस्या की जड़ पर बात करूंगी। मैं तो आपसे दिल पर हाथ रखकर एक बात पूछना चाहती हूँ कि क्या हो जाता है शादी के बाद। थोड़ा रुक कर बोली, चलिए जवाब मैं देती हूँ। शादी के बाद औरत कभी सास के रूप में, कभी बहू के रूप में, कभी ननद के रूप में, कभी पत्नी के रूप में ऐसी परिस्थिति पैदा कर देती है कि एक साथ रहना।
दूर्भर हो जाता है और ठिकारा फूटता है पुरुष के सर पर। आप सब कहते हैं बेटियाँ अच्छी होती हैं। मैं भी यही कहती हूँ कि बेटियाँ तो सभी अच्छी होती ही हैं, लेकिन क्या वही बेटियाँ अच्छी सास, अच्छी बहू। अच्छी पत्नी भी होती हैं? पूरे हाल में अजीब सी चुप्पी छा गई थी। किसी के पास उनके सवालों के जवाब नहीं थे। उन्होंने एक गहरी साँस लेकर बोलना शुरू किया, मैं इस संस्था की कार्यकर्ता हूँ। मैं भी अपने बेटे बहु से बहुत नाराज़ थी। मैं मनोविज्ञान की प्राध्यापक रही हूँ, लेकिन यह कहाँ लिखा है कि मनोविज्ञान पढ़ाने वाला मन पढ़ना भी जाने। लेकिन यहाँ रह मैंने मन पढ़ना भी सीख लिया, लोगों को समझना भी सीख लिया और अपने आप को समझ भी
लिया। मेरे बेटे बहु दोनों बहुत अच्छे हैं और संस्कारी थे, लेकिन मेरी उनसे अपेक्षाएँ इतनी अधिक थीं कि वे जो भी करते मुझे कम ही लगता। बेटी भी है मेरी और आप सबकी तरह बेटे से अधिक प्यार करती थी। मैं उसे रोज़ फ़ोन करती तो लगता। कितना ध्यान रखती है मेरा। वहीं मेरी बहू दिन रात साथ में रहकर मेरी सेवा करती तो भी उसके हर काम में मीन मेख निकालना मेरा अधिकार था। सास जो ठहरी वे हँसते हुए बोलीं, बेटे का तबादला हुआ तो जाने से साफ मना कर दिया और वे चले गए तो मैंने यहाँ समय बिताना शुरू किया। जब सबसे बात की तो पाया कि परिवार टूटने के मूल में है महिलाओं का आपसी सामंजस्य का अभाव, घर की महिला का खराब स्वभाव और रिश्तों में अत्यधिक अपेक्षाएँ। क्या मैं गलत कह रही हूँ? महिलाओं में जितने क्लेश होते हैं वैसे पुरुष में नहीं होते। यहाँ रहने वाली हर महिला में जब मैंने बात की तो सब यही कहती पाई गईं कि मेरा बेटा तो संस्कारी है लेकिन बहू। बहू को यह कहते पाया कि ससुर जी तो बहुत अच्छे हैं लेकिन सास। वैसे ही ननदोई, देवर, जेठ तो स्नेही थे लेकिन क्रमशः ननद, देवरानी या जेठानी कलह की प्रतिमा। कहीं कहीं तो घर टूटने का कारण बहू की माता जी भी रहीं। अब पढ़ी लिखी समझदार तो मैं थी ही और न्यायप्रिय भी। अपनी इतनी अकड़ू भी मैं नहीं कि सच को प्रत्यक्ष देखकर भी नकार दूँ। तो अब आप मुझे बताएँ कि इन सब अच्छी और संस्कारी बेटियों को ससुराल में क्या हो जाता है कि परिवार बिखर जाते हैं। ये श्रीमती वर्मा जी हैं। घर में इनका इतना दबदबा था कि बहू अपने हाथ से चाय बनाकर भी पी नहीं सकती थी इनकी इजाज़त के बिना और समय पर चाय न मिले तो तूफान खड़ा कर देती। लेकिन यहाँ हर नियम के तहत चलती हैं तो क्या थोड़ा सामंजस्य घर में नहीं बना सकती थीं यह बहुरानी कविता? यहाँ तो समाज सेवा के नाम पर हर काम में आगे लेकिन घर का काम और सास ससुर का साथ बंधन
लगता है। पति को बच्चों को छोड़कर यहाँ रह रही है। कहती है जब तक अलग नहीं होगे घर नहीं जाऊंगी। कविता की तरफ देख बोली बेटा। जो घर के लोगों की सेवा नहीं कर सकता वह समाज की क्या सेवा करेगा। यह मोनिका मायके के प्रति पूर्ण समर्पित।
पर ससुराल के नाम पर बिच्छू काट लेता हो। इसे दुनिया की सबसे अच्छी जगह इसका मायका और सबसे बुरी जगह इसका ससुराल। यह प्रीति जो यहाँ महिला अधिकारियों की जोरदार बात कर रही है, अपने भाई भौजाई और माता पिता का जीना हराम किए है। खुद बहुत अमीर है पर गरीब भाई से हिस्सा लेने के बाद भी कलह का कारण है। यह श्रीमती दीक्षित है।
बहु बेटे का पूरा कंट्रोल पर अपनी बड़ी बेटी को ससुराल से अलग होने के तरीके सिखाती रहती है और छोटी बेटी के लिए सास ननद न हो ऐसा घर ढूंढ रही है। कहती है झंझट वाला घर। नहीं चाहिए, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी।
तो आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.